आज हम आए हैं कालो के काल महा कालेश्वर मंदिर उज्जेन में आज हम महा कालेश्वर मंदिर के बारे में आपको विस्तार से बताएंगे और उज्जेन से जुड़ी हुई सभी मंदिर के बारे में बताएंगे तो दोस्तों जुड़े रहे हैं हमारे साथ अवंति का नगरी यानि उज्जय के लिए अपका मेरे ट्रैवल गुरूप चैनल पर यूट्यूब चैनल पर और ये जो मेरे पिछे आफ देख रहे हैं ये महाकाल मंदिर है और अगर हम बात करें महाकाल की तो यहाँ पर ये जो उज्जयन नगरी है इसको पहले अवंति नगरी बोला जाता था और उसके बाद ही इसका नाम उज्जयन पड़ा और अगर हम महाकाल की बात करें तो महाकाल का नाम क्यों पड़ा वो मैं आपको बता देता हूँ महाकाल के मंदिर के प्रांगन में आपको यहां प्रसिद्ध देवी देपताओं के दर्शन हो जाएंगे कहते हैं इन मंदिरों के दर्शन मातर से ही आपको बहुत पुन्ने की प्राप्ति होती है कर दो के दो कि दो कि आपको जाएंगे जर दोगिती हैं झाल झाल वहीं प्रांगण में सिद्धी विनायक मंदिर भी है वहाँ पर आपको पंडित द्वारा रक्षदागा बांदा जाता है वैसे ये फ्री है लेकिन आप अपनी श्रता से कुछ भी दान कर सकते हैं दोस्तो महाकाल की कहानी ये है कि अवंती नगर जब तीय था उस समय यहाँ पर एक राक्षद था जिसका नाम था दूशन और दूशन राक्षद ने बहुत ही घोर यहाँ पर अन्याय किया वा था बहुत लोगों को बड़ा ही परिशान किया वा था उनको मारता था वो तो सब लोगों ने मिलके भगवान शेव से प्रातना की और शिव भगवान खुद आये यहाँ पर अवंती नगरी पर और उस राक्षद का जिसका नाम दूशन था उसका वध किया और उसके बाद यहां के जो निवासी थे अवंती नगरी के निवासी थे उन्होंने भगवान शिव की अराधनय की और उनसे कहा के आप यहां पर विराजवान हो जाएं हमेशा के लिए तो दोस्तो महाकाल के टाइम पे अगर हम बात करें महाकाल की तो भगवान शिव ने यहाँ पर इस काल के अंत तक रहने का जो अशिरवाद यहाँ के लोगों को दिया उसी वज़े से यहां का नाम महाकाल है और अवंती नगरी के बाद इस अवंती नगरी का नाम बाद में उज्जयन पड़ा यह देखे यह सामने आप देख सकते हैं यह देखे जै महाकाल महाकाल के मंदिर के बाहर आपको इतने अदभुद मंदिरों के दर्शन होंगे जिसकी कल्पना आपने कभी भी नहीं की होगी कर दो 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 कर चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले उज्जैन आने के लिए आपको देश के प्रमुक स्टेशन से ट्रेन अराम से मिल जाती है और उज्जैन की अगर हम बात करें तो शिप्रा नदी के किनारे बसे महाकाल नगरी अवंतिका नगरी उज्जैन की यात्रा वैसे तो हर किसी के मन में होटी है कि उजयन आकर महाकाल के दर्शन करें महाकाल नगरी उजयन का नाम पहले अमिंतिका नगरी था बाद में यहां का नाम उजयन पड़ा दोस्तों आज हम आए हैं उजयन और आज इस वीडियो में हम आपको उजयन का जो एक्स्प्लोर है वो करेंगे और उजयन के वारे में बताएंगे कि उजयन में गुमने के लिए क्या है और यहाँ पर जो महाकाल के दर्शन है वो कैसे होती है और यहाँ पर जो में गुमने के लिए आप ओटो 20 रुपीज यानि के 20 रुपे पर सवारी के साफ से भी जा सकते हैं या आप ओटो हाइर करके जा सकते हैं जिसका किराया मुश्किल से 100-100 रुपे होता है क्या है वैसे तो जैन में आपको होटल हर लोकीशन पर मिल जाएंगे लेकिन महाकाल मंदीर के बराबर में आप ओटो काफी रिजनेबल रीट में मिल जाएंगे अगर हम बात करें रिटस की तो यहाँ पर 600 रुपे से लेके आपको ऊपर जिस रेट पर आपको चाहिए जिस क्वालिटी का होटल चाहिए वो डाइक्ट फोटल पर आके यहां पर बार्गनिंग करते हैं तो यहां पर आपको वही होटल जो आपको ओयो या गो आई भी वो या मिक्माइ ट्रीप भाई से तीन जार रुपए का आपको आफर कर रहा है वही आप जब डायेक्ट आएंगे तो यह होटल आपको अराम से महाकाल मंदिर के दर्शन करने के लिए जी आ दोस्तों यह जो आप पिछे आप देख रहे हैं यह महाकाल का रस्ता है यह महाकाल उद्व्याइन का रस्ता है यह सामने आप मंदिर देख सकते हैं और इस मंदिर की साइट से हम लोग जा रहे हैं मंदिर के दर्शन करने के लिए जा रहे हैं और इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि यह मंदिर में इस मंदिर में इस जगा भगवान शिव्व ने दूशन नाम के राक्षश का व्ध कि कि देखे है यह आँका पोहा है यह का लिश्लीटी यह पोहा का है भी यह उजयन का अच्छा ओज यह जो कल्चर एंग का है यह उजयन का है या मतलो इंदोर का है यह पंडा यह पेदारो सक्पुनिय है अच्छा आप-इस-वह जो दोस्तों जैन का स्रिक्षण और रब्डी अगर आपने नहीं खाई तो क्या क्स़ीर कर संद करो лет कर दिए कर दो जना हां था है कर दो संदून आ पोघ्या से क्पलवड़ ανα है उजए जा गाहा हाद मेख जाल गाहा है एक सो दंद बैगा को बिद्ध आपको कि अब इस अब इस नहीं है कि इस परशाद में क्याकि आपकेड कूले बेलपत्रे गुलावे कि अचे फूल बेल पत्र और गुलाव यह कितने का है यह पांच रुपे का फूल यह सालीज रुपे का है थो इन फोम एक सुनस्पों आप आधा शड़कर के अधा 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 यह कितने का यह ठीक है अच्छे यह यह एंडरेट का है अच्छे इसमें किरी भी और यह दोस्तो सबसे अच्छी बात ये है कि महाकाल के दर्शन से पहले यहाँ पर आपको चंदन का लेप आपके मस्तक पर लगाने वाले यहाँ पर काफी लोग मिल जाएंगे और यहाँ पर इनका कोई रेट नहीं है आप अपनी श्रद्दा के साफ से 10-20-50 रुपे इनको दे सकते हैं अब हमने महाकाल के दर्शन के लिए मंदिर में एंट्री ले लिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह एंट्री गेट है और अगर हम राइट साइड की बात करें तो यहाँ पर जो लोकल उजयन की लोग हैं वो डारेक्ट यहाँ से इस लाइन से आ सकते हैं अगर आप बाहर से आ रहे हैं तो आपको इस रास्ते से जाना होगा ये gate number 1 है अगर आप महाकालेश्वर के मंदिर में फेमस भसमार्थी विशेश में शामिल होना चाते हैं तो निश्चुल्क भारत मातमंदिर के पास भसमार्थी काउंटर है यहाँ पर आप भसमार्थी का कूपन ले सकते हैं और साथ में आप देखें कि यहाँ पर लड्डू पर रूपे का रेट है भसमार्थी का निश्चुल्क फर्म लेने के लिए आपको सुबह चार बजे से लाइन में लगना होगा और यहाँ पर जो टाइमिंग है वो आठ से ग्यारा ही यहाँ से आप डियारेक्टर प्समार्थी के लिए यहाँ से फर्मेटी भसमार्थी लि के लिए तो अब तो फर्म खतम होगे अच्छा अगर लेने के बाद में पर्सो नंबर आए अच्छा फॉर्म अगर आज अगर हम लेते हैं कल अगर लेते हैं तो पर्सो नंबर आएगा एक दिन बाद नंबर आएगा और हमें तो कल की ट्रेन हमें तो जाना है तो पॉसिब जिवे भसमार्थी जन्रल पंजी करनल कक्षपे आए तो हमें यहां पर यह दिदी मिली बताएंगे कहां पर भसमार्थी के लिए हैं अच्छा तो यानिके सुबह 3-4 बजे से लाइन लगनी शुरू हो जाती है रात को लग जाते हैं आच्छा और उस फॉर्म को फिल करने के बाद फिर जब नंबर आता है वो नंबर कब आता है अगले दिन की पर्मिशन मिलती है अगले दिन जानिके जो सुबह 3 बजे जो परस्मार्ती होती है उसमें उसका नंबर आता है और बताएं यहां के बारे में यहां पे जैसे जल चड़ने का जो जल अभी शेक बंद हो गया है अच्छा यह कितने टाइम पहले से हो गया है जो लोग दूर से आते हैं सिर्फ इस मनो कामना के लिए कि जब यहां पर आएं जब भी उजयन आएं तो आपको ये बात हमेशे ध्यान रखनी है कि भस्मार्ती का समय सुबा चार बज़े से छे बज़े तक का होता है जै महाकाल उजयन में आने के बाद महाकाल के दर्शन के लिए जब आप जाते हैं और अगर आपको जलाबिशेक आप करना चाते हैं तो आप सुबा आट बज़े से बारा बज़े तक जलाबिशेक कर सकते हैं लेकिन कुछ समय से जैसा कि यहां के प्रशाशन ने बताया है कि कुछ समय से जलाबिशेक यहां के प्रशाशन ने बंद किया हुआ है मैंने तो महाकाल के दर्शन किये जिसमें 50 मिनट का समय लगा पर जब कोई विशेश परव होता है तो यहां 4-5 घंटे भी लाइन में लग जाते हैं कि यह मारी इंफो मेक्स है यह आज कल कुछ जाद ही जो एना यूट्यूब पर दिखाई दे रहे हैं यह पीछे क्या है कैमरे के पीछे क्या मेट्रोकार्ड अच्छा अच्छा आज कल आपके भी उस पर यूट्यूब के काफी अच्छे खाते सब्सक्राइबर हो रहे हैं वह देख सकते हैं पीछे जो कॉरिडर एरिया है यह यह काफी अच्छा कॉरिडर एरिया है जो महाकाल कॉरिडर है जो महाकाल मंदिर में जाने से पहले मंदि कि यह मॉबाइल आपको छूट ही नहीं कर सकते हैं दोस्तों जब आप महाकाल के दर्शन करने आते हैं मैं तो जब यहां पर महाकाल के दर्शन करने आया पूर से अगर हम महाकाल के दर्शन कर लेते हैं बेसे हुए सब्सक्क्राइब दर्शन करने हैं तो यहां पर कुछ टाइम महाकाल के पास होगा है। आप यकिन मानेंगे आपकी आत्मा त्रब्ट हो जाएगा। बड़ा गुटलक मिलेगा वोलो चैमा का यहां पर आप देख सकते हैं महा काल के लाइव दर्शन में चलते हैं किस अलेडी पर यह एक्जिट दुआ रहे हैं जब आप महा काल के दर्शन करके आते हैं आप यहां से निकलते हैं और यह इस तरह किसे सीनियर सिटिजन के लिए यहां पर यह इस तरह कि बनाए गई है और है देख यहां पर हर तरीके का UPना नहीं बैठ सकता हैं अब इस सीनियर चैंद के लिए यहवहां बनाएग evaluating हैं यांपर जितने भी बड़े लोग हैं वह लोग ही है पुलिस वाले हैं वही पर बैठ सकते हैं रहे हैं यह देख कि है यहां से हम एगजिट हो रहे हैं क्या होता है कि महाकाल मंदिल में एंदर नहीं है यहां पर सिर्फ आप मोबाइल सिरुफ गेट तक ले जा सकते और गेट के अंदर आप मॉबाइल नहीं topics करते हाला कि कुछ लोग अपनी जेब में मोबाइल रखकर ले जाते हैं और कुछ फोटोग्राफी करते हैं लेकिन फिर भी वह लाउड नहीं है पकड़े जाने पर वह क्या है ना वह फैनल्टी वगेरा भी लेते हैं और फिर गलत बोलते हैं तो अच्छा नहीं लगता है तो आप जब भी आएं तो अपना जो मुबाइल है वह यहां पर जमा करके और अंदर ही जाएं और शांत चित से महाकाल के दर्शिन करें यह देखें यह हम बहार आ गए हैं यहां पर यह लड्डूगा भूग का प्रसाथ काउंटर है और यह बसमार्ती का काउंटर जो मैंने आपको दिखाया था इजिए फाइनली मैं यहां पर उज्जयन में एक आलुगा धावा यादिके जो आपके तुजयन में महाग कालेश्वर मंदिर के बढ़ाबर में यहां पर बैठा हूं और यहां पर मैंने गुजराती खली मुलाई है दोसा मंगा है और कुछ अलग इल दोसा भी कोई खास ने था लेकिन अगर हम बात पर रहें कड़ाई पनीर की और दाल मुपनी या दाल फ्राई अलग से तो जो इनका अलग से बनाया वाया वो तो बहुत बढ़ी है लेकिन जो थाली का और जो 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 दोसा या सांस इंडियन है उसमे मुझे मुझे तो यह अब भी भी आप यहां पर आएं तो आपको अलग-अलग मंगा के आप जो खाएंगे तो आपको वो वेरेटी यहीं मिलेगी लेकिन जो आपकी खालेगी या आउते इंडियन की जीरने हैं वो शायद आपको पसंदे के बाद जब आप मंदिर के प्रांगन से पहार आएंग बड़ा गनेश मंदिर देख सकते हैं हर सिद्धी मंदिर देख सकते हैं विक्रमादितिय मंदिर देख सकते हैं रामघाट मंदिर देख सकते हैं और श्री राम मंदिर देख सकते हैं जिसमें आपको मुश्किल से मुश्किल एक से दो घंटे में आप ये मंदिर घूम सकते ह लेकिन अगर शहर के बाहर के मंदिरों की बात करें जैसे साधी पनी आश्रम है मंगलनात मंदिर है सिद्वट है काल बैरो है गड़ कालिका है भरतरी गुफा है इन सब के लिए आपको ओटो करना होगा और ओटो आपसे 400 रुपे से लेके 500 रुपे तक का चार्ज करेगा जो आपको 3-4 घंटे में ये सभी शहर के बाहर के मंदिर यहां उज्यान आनी के बाद आपको इस चौक पे आना है यह जो आपका चुरा है यहां से आप स्टेशन से आएंगे और यहां सीदे महाकाल के मंदिर और 3-4 मंदिर रामघाट, गनेश मंदिर, विक्रमा दित्य मंदिर और हर सिद्धी मंदिर इसके लिए हमें सीदे ही जाना है और यह पैदल से जाना है चीक है यह देखे इस रोड से आके आपको राइट आना है और यहां से आप हरसिद्धी मंदिर और यह आपका बड़ा गनेश मंदिर और जितने भी बाकी के जो है वो आप यहां से जा सकते हैं करें लगा में सुभय का नाश्ता यहां का फिमस भोहा रबडी जलीबी खस्ता रस्गुला आडी विशह श्रूप से एक ज़ाक्र मिल जाती है लसी अब डबडदी अच्छा अ बैं अ अ वह कर दो पी रहे हैं हैं फुलडवाली तli जीश्डी या और वो भी पुझ्जयन मेल महा कालिक्ष्वर के मंदिर के बनावर है और मिधांजी क्या करें? Info Max जा लगाइब व्लोगिंग जा व्लोगिंग करें जा व्लोगिंग करें अपने व्लोगिंग करें? कॉट साल गोगे अच्या किस नाम से एक चनल? इन्फोमेक्स 14 पर दालता हूँ Info Max 14 सोच लोग चनल पना लो व्लोगिंग या ट्रेवल का ने ट्रेवल बनाओगे या व्लोगिंग बनाओगे? ट्रेवल का मनाओगे अच्या ये बताओ ये बताओ ये सारे लोग ये पूछते हैं कि आप विजियो तो बना लेते हो आइडिटिंग कैसे चरते हो? काइन मास्टर काइन मास्टर से चरते हो आप? अच्छा इस हैप इस हैप इस वेरी कीज़न यहाँ उजयन में सबसे अच्छी बात ये है कि हर चुराय पर आपको इस तरह के LED दिखाई दे जाएंगे जहाँ पर आपको महाकाल के लाइव दर्शन मिलेगे यह देखे यह गेट नंबर चार है और यह देखे यहाँ पर आप तेजी से दर्शन कर सकते हैं अगर आप अगर आप जल्दी दर्शन करना चाते हैं तो बड़ा गणिश के मंदीर के सामने वियाईपी रसीद यानि के 200 रुपे की रसीद लेकर जल्दी दर्शन कर सकते हैं और सबसे मज़े की बात यह है कि इसका शुल्क बहुत नॉमिनल है जो सिर्फ 200 रुपे है थैंक यू आपकी फोटो ले रहा हूं जल्दी के सामने टाचले है जाचले है वियाज़ है, वियाज़ ये अज़ वियाज़ को युपे युपे झाल श्रीराम घाट पर रोज शाम 6 बजे शिप्रा मैया की पूजा आरती होती है इस आरती को देखने के लिए दूर दरास से भक्त जन आते हैं अज़ी दिखिये दिखिये राम घाड है और यहां पर आपको इस तरह से इस्टाइब शार्व कर दो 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 बाल मिल जाएंगे और यहां पर आप खाना पीना भी फोड़ा स्ट्रीट फूद भी खा सकते हैं और साथ में आप यह नोका भी यहां पर जो पानी है वो ज्यादा साफ तो नहीं है यहां पर मच्रिया भी आपको मिल जाएंगे और यह नोका विहार का जो चार्ज है वो थर्टी रुपीज पर परसंद है यह लेके सामने ब्रैंडिंग की हुई है यह यहां पर आप यह इस तरह के जो अरपन हैं वो भी कर सकते हैं यह देखिए यहां पर इस तरह से दी परफड़ भी आप कर सकते हैं और यह खाना पी नभी चलता रहता है कुछ अगर आपको खाना हो तो तो यह जै माखवाल कि यहां पर बोटका किराया 30 रूपए है ना और टाइमिंग क्या रहता है जी अच्छा नहीं टाइमिंग क्या रहता है अच्छा सुबह आट वजे से रात के नो भी तब तो अभी भी खुली भी है अच्छा अबी टाइम जो हो रहा है वह मैं आपको बता देता हूँ टाइम है अभी आट बजने वाले और जैसे कि यह देख सकते हैं आप यह जो बोट है अभी खाली खडी है लेकिन इनका कहना यह है जो ये नोका विहार वाले जो उज्यान के प्रियाटन विकास परिश्द वाले हैं कि अगर 12 लोग आ जाते हैं तो ये अपनी बोट चला सकते हैं और इनका जो टाइमिंग है सुबह 8 वे से रात के 9 वे तक का है चुकि अभी 8 बजने वाले हैं तो अभी ये बोट चालू है और ये आगे जो सेतू है ये देखें इस सेतू तक जाके और यहां से फिटन लेके और वो लास्ट वाले सेतू तक घुमा के ये लेके आती है और सबसे मज़ेदार बात यह है कि इसमें आपको कोई खास पैसा खर्चनी करना पड़ता 30 रूपीज पर परसन है और आपको मैं हूँ महाकाल के महाकाल की नगरी में उजयन में और उजयन में महाकाल की जो नगरी है यहां का इतिहाक में आपको बताओं यहां की कहानी में बताओं उजयन महाकाल के नाम से क्यों जाना जाता है कारण यह है कि एक काइम में एक राक्षस था दूशन के नाम से दूशन तो एक काई में उन्हों नहोंने उस राक्षव का वद किया कि उस राक्षव का वद करने के बाद जब यहां पर उजयन का नाम पहले था अवंतिनकर अवंतिनगरी तो अवंति नगरी के जो नगरवाती थे वो लोग ने भगवान शिव से आगरे किया कि वो यहाँ पर हमेशा के लिए बस जया है तो इस आगरे को भगवान शिव ने पूरी तरह से स्विकार किया और आशिरवाद दिया कि मैं इस महाकाल के रूप में यानि कि महाकाल का मतलग यह है कि इस काल के अंत तक भगवान शिव ने यहां के नगरवास्चियों को वादा किया उसका मतलब उनको आश्वासन दिया कि मैं इस काल के अंत तक यहां पर शिवलिंग के रूप में विराज मान रहोंगा तो यहां का जो नाम पढ़ा हो महा काल वो इसी कहानी के ऊपर पढ़ा है और यहां पर आकर यह बहुत ही मज़ा आता है मैं इसमय बैठा हूँ रामघाट पे रामघाट पे जो स्ट्रीमर है यह भी बड़ा कूज वाला जो एक्सपिरियंस है वो आ रहा है यह देखे यह जो अगर वैसे देखते हैं, हालाकि यहाँ पर वह समुदर वाला तो नहीं लगता है, लेकिन स्ट्रीमर देखके और यह कुरूज देखके, वह जो मज़ा आता है ना कुरूज वाला वह भी मतलब ऐसा लग रहा है, जैसे छोटा सा कुरूज होता है ना हुआ में भी, तो यहाँ अगर देखा जाए तो काफी अच्छा है, और यहाँ पर जो घाट है, घाट के तासाथ कोई डोर्त हैं, और हर्व सिद्धी मंदिर है, बड़ा गनेश मंदिर है, और सबसे बड़ी बात यह है, राजा विक्रमा दित्ये का मंदिर है, वह बहुत ही अच्छा है, विशाल है और सबसे बड़ी बात एक और मैं आपको बताओ, कि राजा विक्रमा दित्ये के मंदिर में, जो राजा विक्रमा दित्ये का सिंगासन था, वह आज भी किसी संदुती चिन के रूप में, चिन 1, 2, 3, इसकला से, मतलब क्या होता था, पहले वह सोनी के सिंगासन ना होके, वह एक पत्थर के और चूने के सिंगासन होते थे, तो उसकी जो चिन है, वह आज भी उज्यान में, यानि कि मैं रामघाट कर हूँ, यहां से मुश्किल से 300-400 मेटर जूर, राजा विक्रमा दित्ये का मंदिर है, तो वह भी बहुत अच्छा है, और मैंने इस वीडियो में रा पता हूँ, इतने मैं थोड़ा सा कुछना हूँ कि क्रूज का मज़ा ले लेता हूँ, क्योंकि काफी टाइम के बाद, गोवा के बाद, क्रूज का मज़ा मुझे इन महाकाल के नगरी में दोस्तो, महाकालेश्वर के दर्शन से पहले, लोग शिप्रा नदी में स्नान करते हैं, उसी के बाद, महाकालेश्वर के दर्शन करते हैं और अगर रामघाट की बात करें, तो जैन में यातरी जब आते हैं, तो श्री रामघाट पर जरूर आते हैं, क्योंकि यहां शिप्रा नदी बैती है, यहां पर आप सर्प, दोश, पूजा और पवित्र स्नान शिप्रा नदी में कर सकते हैं शिरी राम घाट पर आप बोटिंग भी कर सकते हैं शिपरा नदी पर आप बोटिंग सिर्फ 30 रुपे प्रतिसवारी में बोटिंग का मज़ा ले सकते हैं दोस्तो महाकाल के दर्शनों के बाद मंदिर परिसर में महाकाल कोरिडोर बड़ा ही गजब का बनाया है जितना दिन में नज़र आता है उससे कहीं ज़्यादा सुन्दर ये रात को दिखाई देता है रात को 6 बजे के बाद यहां की लाइटिंग शुरू हो जाती है और जो गजब का नज़रा आपको रात के टाइम में महाकाल कोरिडोर का मिलेगा वो आपको दिन में नहीं मिलेगा वो आपको रात में ही मिलेगा महाकाल कोरिडोर की जो वीडियो है वो मैंने अलग से ट्रेवल गुरू चैनल पर डाली है आप उसको इजली देख सकते हैं दोस्तों यहां पर सबसे अच्छी बात यह है अवंति नगर यानिके उजयन की कि यहां पर आपको 60 रुपे थाली से लेके और उपर जो भी आप रेट चाहें क्वालिटी चाहें उसके विसाफ से खाना मिलेगा यह भी बहुत अच्छा है कि जिनको कम बजट में खाना चाहिए तो यहां पर हर चीज की विवस्ता है और अलग-अलग मार्केट अलग-अलग तरीके से चीज करों से लग कालगर कर दो चाहा हो करोड़ है बस्टाइब बाता बाता लोगा का लोगा लुट सिवीं कौना अटोगा कर लोगा ममा कर दो दोगा के लागा सुटाइब कर लोगा कि पाता हुआडा सुटाइब किया है तर्बकाशाट्स झाल कि खंग लो लो बाश भाच राप बायाओ थोर भाच मुझंडने लोगी नो डियमाम हो जदगा कि रयसा लिवाज्ट नो भावा च। मुझंडने लोगो झाल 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 बहले आग से बहले माईफ समय दोर प्रणाओन कर दोर जला है समय को ठाचा है को बहले प्रणावी टुम्हाब प्राचाँ झाल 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 झाल